तो हम बात करने जा रहे हैं Polynomial की, ठीक है। आप पूरी बात बताई देते, थोड़ी बहुत बातें। देखिए, सबसे पहले बात Polynomial का मतलब होता है कि इसमें एक तो वेरिएबल होता है और किसी एक सिंगल वेरिएबल के टर्म में एक ऐसा एक्सप्रेशन जिसमें कोई भी डिग्री, जितनी भी degree x, x y, x y z की जिसकी भी हो, जिसके टर्म में हम दें, उसकी डिग्री हमेशा नेचुरल नंबर होनी चाहिए। समझ में बात नहीं आई? होल नंबर होनी चाहिए, नेचुरल नंबर होता है होल नंबर। मतलब हमने बताया था कि जैसे a zero x to power two plus a one या b zero x to power three plus c zero x to power four, कुछ भी आप लिख दीजिए, तो ये एक Polynomial है। लेकिन अगर x की डिग्री नेगेटिव आ जाती है या रूट में आ जाती है, यानी पावर आ जाती है कुछ उसमें one by two, one by three, तो वो Polynomial नहीं होगा। तो पहले तो पहचानना हो गया। इसके बाद हमने बताया था भाई उस किसी भी Polynomial की डिग्री कैसे पहचानते हैं, degree of polynomial. Degree of polynomial क्या होता है, तो ये बताया गया था कि हाईएस्ट पावर ऑफ एक्स या वाई या जेड जिसके टर्म में दिया हो, हम फिलहाल जो सबसे सिंपल रिलेशन वो एक्स का हम मान के चल रहे हैं। एक्स की जो हाईएस्ट पावर होगी उसको उसकी डिग्री कहते हैं। जैसे मैं अगर आपसे कहूं, इसका नाम दे दें हम पी एक्स, पी एक्स का मतलब है Polynomial जो एक्स के टर्म में है। तो अगर मैं इसको नाम दे दूं three x to power two plus seven x plus five x to power four, तो इसकी डिग्री कितनी है? इसकी डिग्री फोर है क्योंकि मैक्सिमम पावर इसकी फोर है। अच्छा, दूसरा अगर मैं एग्जाम्पल लेता हूं, क्यू एक्स मान लेता हूं, तो मैं लिखता हूं nine x to power four plus seven under root x plus six, इसकी डिग्री कितनी है? अच्छा आदिल साहब, आप सोच रहे हैं इसकी डिग्री हम क्या बताएं। It is not polynomial because इसकी डिग्री रूट आ गई है। हाँ देखिए, x की पावर में रूट नहीं होना चाहिए किसी कांस्टेंट में, मतलब ये क्वेश्चन मान लिया रूट सेवन लिखा होता, रूट थ्री लिखा होता, तो ये है Polynomial. x की पावर जो हमेशा होल नंबर होनी चाहिए, zero one two three four चलेगा, नेगेटिव नहीं चलेगा और रूट के अंदर नहीं चलेगा, ठीक है। अच्छा, इसके बाद दूसरी बात जो हम बता चुके हैं वो बता चुके हैं zero's of polynomial. तो zero's of polynomial में हमने क्या बताया था? zero's of polynomial, देखिए ध्यान से, जीरोस का मतलब होता है x की वो वैल्यू जो किसी भी Polynomial की वैल्यू को जीरो कर दे वो उसका जीरोस होता है। जैसे मान लिया मैं एक Polynomial लिखता हूं two x square minus three x plus one, इसका मैं नाम देता हूं पी एक्स। अगर मैं x, x की वैल्यू वन पुट कर देता हूं तो this will become two minus three plus one equal to zero. अब बताइए वन पुट करने से इसकी वैल्यू जीरो आ रही नहीं आ रही है? तो हम क्या कह सकते हैं कि one is the polynomial of this x, sorry one is the zeros of this polynomial. समझ में आ गई बात? ठीक है। अब जीरोस और कोफिशिएंट में रिलेशन क्या होता है? देखिए मैं one two degree three degree four degree तक बताऊंगा, आपसे मतलब नहीं है, क्योंकि आप जिस स्टैंडर्ड को जिस लिए आप पढ़ रहे हो उसमें वो डिग्री आ भी सकती है। ठीक है, तो relation between zeros and coefficient हम बताने जा रहे हैं। हम आपको याद कराने की कोशिश करेंगे कि आप याद कैसे करोगे। देखो ध्यान से, relation between zeros, relation between zeros and coefficient. अच्छा, पहली बात तो ये समझ लें, किसी भी Polynomial में जितनी हाईएस्ट पावर होती है उसको डिग्री कहते हैं। ठीक है, किसी भी Polynomial की जो डिग्री होगी उस Polynomial में मैक्सिमम उतने ही जीरोज होंगे। ये पहचान में आ गई बात। अगर वो फोर डिग्री का Polynomial है तो उसकी कितनी जो है जीरोज होंगे, फोर होंगे। ठीक है, तो पहले हम बात करने जा रहे हैं क्यू क्वाड्रेटिक Polynomial, क्वाड्रेटिक Polynomial. अब आपने कहा साहब आपने लीनियर क्यों नहीं लिखा? अरे लीनियर का मतलब x की डिग्री क्या होगी, वन, और उसमें तो एक ही वैल्यू होगी। अगर मैं कहूं three x plus four is equal to या थ्री एक्स प्लस फोर हम दे दें आपसे, हम आपको दे दें थ्री एक्स प्लस फोर, इसकी हाईएस्ट पावर ऑफ एक्स क्या है, वन, तो इसको हम क्या कहेंगे, लीनियर। अब अगर इसके आपको जीरोज पूछें तो कितने जीरोज होंगे, वन। तो जीरोज निकालने के लिए सिंपल सा तरीका, जीरो कर दीजिए तो एक्स की वैल्यू जो आएगी वो निकल आएगी। तो काहे का कोफिशिएंट और काहे का रिलेशन, सिंपल एक ही एक्स की वैल्यू निकल रही है इसलिए हमने नहीं बताया। ठीक है, अब हम बात कर रहे हैं क्वाड्रेटिक Polynomial. हम Polynomial लिख रहे हैं, हम इक्वेशन नहीं लिख रहे हैं। देखो ध्यान से, अगर मैं a x square plus b x plus c, ये क्वाड्रेटिक Polynomial है, एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट ए है, एक्स का कोफिशिएंट बी है और कांस्टेंट टर्म सी है। हमने मान लिया कि let alpha and beta are zeros, तो हम करते क्या हैं, पहले सिंगल सिंगल प्लस करते हैं, फिर दो दो का मल्टीप्लाई करते हैं, फिर तीन तीन का करते हैं अगर तीन है तो, फिर चार चार का मल्टीप्लाई करते हैं अगर चार है तो। देखो जब सिंगल सिंगल प्लस करेंगे अल्फा प्लस बीटा, तो फिलहाल ये तो याद ही कर लो, माइनस बी अपान ए, और जब दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे alpha into beta is equal to C upon A. तो this is the relation between zeros and the coefficient. समझ में आई बात? अब मैं आपको बात करने जा रहा हूं तीन डिग्री का। देखो ध्यान से, तो तीन डिग्री को हम क्या कहते हैं, क्यूबिक Polynomial. देखिए दूसरा ले रहे हैं क्यूबिक Polynomial, क्यूबिक Polynomial. जरा सावधान, हमने कहा p x is equal to a x cube plus b x square plus c x plus d. ये विजिबल है ना, डी विजिबल है। अब जरा समझिएगा, हमने यहां मान लिया कि let alpha beta and gamma are zeros. हमने कहा इसका रिलेशन कैसा चाहिए, पहले सिंगल सिंगल प्लस करिए, फिर दो दो का मल्टीप्लाई करिए, फिर तीन तीन का मल्टीप्लाई करिए। अब यहां निकालने का तरीका आपको सिखाने जा रहा हूं, जरा सावधान सुनो ध्यान से, पहले बाद में लिखो। देखो alpha plus beta plus gamma, ये सिंगल सिंगल प्लस किया है आपने, है ना। तो देखो तरीका क्या होता है, minus one to power single, इस सब में यही यही यूज होगा तरीका, ठीक है। इनटू एक्स की अधिकतम पावर क्या है, थ्री है, तो एक्स की maximum power minus single upon x की मैक्सिमम पावर। देखो minus one to power one यानी माइनस आएगा, ये आएगा x square upon x cube, इसका मतलब यह हुआ माइनस एक्स स्क्वायर का मतलब यहां है कोफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर और नीचे कोफिशिएंट ऑफ एक्स क्यूब, तो क्या आएगा माइनस बी अपान ए। समझ में आई बात? वैसे तो याद कर लीजिए, देखो ये ऑर्डर से लिखो, पहले माइनस बी अपान ए आएगा, फिर प्लस में आएगा, फिर माइनस में आएगा, फिर प्लस में आएगा। तो पहले एक्स स्क्वायर हमेशा नीचे रहेगा, यानी जो पहला वाला कोफिशिएंट नीचे रहेगा, और फिर माइनस प्लस करते जाओ, लेकिन वो याद करने वाला है, ये हम मेथड आपको सिखा रहे हैं। अब देखिए दो दो का मल्टीप्लाई करने जा रहा हूं, alpha beta plus beta gamma plus gamma alpha, दो दो का मल्टीप्लाई किया है ना, तो क्या लिखेंगे, minus one to power double into x की अधिकतम power minus double upon x की अधिकतम पावर।
तो चूंकि माइनस की पावर डबल है यानी दो है तो प्लस में वैल्यू आएगी, तो ये आ जाएगा x अपान एक्स क्यूब, यानी x का कोफिशिएंट क्या है, c अपान ए, तो आया c अपान ए। समझ में आ रही बात बात साहब? ये निकालने का तरीका आपको हम सिखा रहे हैं, कितने भी डिग्री का हो, कितने भी डिग्री का हो, आप सिंपली इसको पहचान जाएंगे। देखिए अब तीन तीन का मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो तीन तीन का मल्टीप्लाई करेंगे तो आएगा अल्फा बीटा गामा, क्या आएगा minus one to power three into x की अधिकतम power minus three upon x की मैक्सिमम पावर, यानी ये माइनस में आएगा, ये एक्स की पावर जीरो होगा, ये एक्स पावर थ्री होगा, माइनस एक्स पावर जीरो बोले तो कांस्टेंट टर्म यानी डी बाई ए। तो ये समझ में आया कि नहीं आया? देखो वैसे तो हम जानते हैं कि सिंगल सिंगल में क्या होगा, <clears throat> ए सब में नीचे रहेगा, माइनस बी फिर प्लस सी फिर माइनस डी, ऐसे लिखते चले जाएंगे। लेकिन ये हमने तरीका बताया है कि अगर 10 डिग्री का भी आपको दिया हो तब भी आप इसको निकाल सकते हैं। ठीक है, तो लिखिए आप क्यूबिक में लिखिए, हाँ बताएं। हम्म, इसको तीन का मल्टीप्लाई किया ना हमने, जब सिंगल सिंगल लिखा था तो वन पावर लिखी थी, दो दो का मल्टीप्लाई किया तो पावर टू लिखी, जब तीन तीन का मल्टीप्लाई करेंगे तो पावर थ्री लिखेंगे आप। अब इसमें हम चार डिग्री का लेते हैं, फोर डिग्री कैसे आप लगाएंगे देखिए ध्यान से, जरा सावधान हो जाइएगा। फोर डिग्री का हमने लिया तो ये क्या लिखेंगे हम, a x to power four. इस फोर डिग्री के Polynomial को क्या लिखते हैं, क्या नाम होता है, हैं? बाई क्वाड्रेटिक कहते हैं, या फोर डिग्री लिख सकते हैं। चार डिग्री को देखिए बाई क्वाड्रेटिक, बाई क्वाड्रेटिक देखो बाई क्वाड्रेटिक में क्या होगा, a x to power four plus b x cube plus c x square plus d x plus e बराबर जीरो। जरा देखिए ध्यान से, इसमें कुछ कोफिशिएंट जीरो भी हो सकते हैं, नहीं समझे। मान लिया एक्स स्क्वायर का टर्म एब्सेंट है तो क्या जीरो कर देंगे। अच्छा, मैंने इसको जीरोज क्या माने, let alpha beta gamma delta be zeros. अब जरा सावधान, अब आप मेरे मेथड को लगाइए। पहले सिंगल सिंगल प्लस कर लेते हैं, alpha plus beta plus gamma plus delta. हमने मेथड क्या बताया, minus one to power single into x की अधिकतम power minus single upon x की अधिकतम पावर, यही बताया ना हमने। तो ये क्या आया, माइनस आएगा x cube upon x power four, minus को कैंसिल मत कर देना। एक्स क्यूब का मतलब होता है एक्स क्यूब का coefficient upon x power four का कोफिशिएंट, तो आएगा माइनस बी बाई ए। अब ये बात समझ में आ गई।
अब देखो दो दो का मल्टीप्लाई करने का तरीका क्या होता है, जरा देखिए ध्यान से। पहले अल्फा का मल्टीप्लाई सबसे कर दो, alpha beta plus alpha gamma plus alpha delta. तो हमने पहले अल्फा का मल्टीप्लाई कर दिया, alpha beta plus alpha gamma plus alpha delta, alpha delta plus, अब बीटा का मल्टीप्लाई करिए, बीटा का अल्फा से ऑलरेडी हो चुका है तो beta gamma plus beta delta plus, अब गामा का मल्टीप्लाई करिए, गामा का अल्फा से भी हो चुका है बीटा से भी हो चुका है तो प्लस गामा डेल्टा। तो लिखने का तरीका समझ में आया कि कैसे दो दो का मल्टीप्लाई लिखा गया है। अब तरीका हमने क्या, दो दो का मल्टीप्लाई हो रहा है तो क्या तरीका बताया हमने, minus one to power double into x की अधिकतम power minus double upon x की maximum power is equal to, ये प्लस में आएगा एक्स की power two upon x power four, यानी एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट सी बाई ए, तो ये आ गया सी बाई ए, ये दो दो का मल्टीप्लाई हो गया। ये इसका मतलब कोफिशिएंट लिखने हैं आपको, ये तरीका हमने बता दिया आपको कि कितने भी डिग्री का होगा हम उसको निकाल लेंगे। अब देखिए तीन तीन का मल्टीप्लाई कैसे करेंगे, जरा देखो सावधान। पहले अल्फा का मल्टीप्लाई करते हैं, alpha beta gamma alpha beta delta, यानी पहले अल्फा बीटा ले लेते हैं, उसका पहले गामा से करते हैं फिर डेल्टा से करते हैं, तो आएगा alpha beta gamma plus alpha beta delta. देखो अल्फा बीटा ग्रुप लिया था, अब अल्फा गामा ले लो, alpha gamma delta plus alpha gamma delta plus, अब क्या बचा आपका अल्फा बीटा डेल्टा, ये हो चुका है, और कोई बचा beta gamma delta, beta gamma delta, हो गए तीन तीन मल्टीप्लाई, तीन तीन के मल्टीप्लाई हो गए ना। अब देखिए तरीका क्या होता है, थ्री थ्री के मल्टीप्लाई कर रहे हैं, हमने क्या बताया, minus one to power three x की अधिकतम power minus three upon x की अधिकतम पावर, ये माइनस में आएगा, ये आएगा x upon x power four, यानी माइनस एक्स बोले तो डी बाई ए। बात साफ समझ में है? देखो इसको रटो नहीं, पहले सुनिए, इसको छुपा लो। देखो अल्फा बीटा एक ग्रुप बनाया आपने, उसका मल्टीप्लाई किससे किया, पहले गामा से फिर डेल्टा से किया, तो आया alpha beta gamma alpha beta delta, दो समझ में आ गए। अब अल्फा का ग्रुप किसके साथ बनाया हमने, गामा के साथ। अब अल्फा गामा का बीटा से तो हो चुका था, तो अल्फा गामा का डेल्टा से हुआ, नहीं समझे? अब अल्फा किसके साथ आया, डेल्टा के साथ, अल्फा डेल्टा गामा हो चुका है, तो अब बीटा गामा डेल्टा लिख दिया हमने, तो alpha beta gamma, alpha beta delta, alpha gamma delta, beta gamma delta, ये ग्रुप पहचान में आया कैसे बनाए गए हैं। अब जब चारों का मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या होगा, डायरेक्ट लिख रहा हूं मैं, ई बाई ए लिख दें direct, alpha beta gamma delta, तो minus one to power four, x की maximum power minus four upon x की मैक्सिमम पावर, यानी ये प्लस में आएगा, ये एक्स पावर जीरो आएगा अपान एक्स पावर फोर आएगा, यानी कोफिशिएंट ई बाई ए हो जाएगा। तो पहचानना समझ में आ गया, पहचान गए ना कैसे लिखेंगे प्लस माइनस, कितने डिग्री का आ जाए, ये एक तरीका हमने आपको बताया, ठीक है। <clears throat> अब जरा कुछ और बातें समझ लेते हैं। देखिए जैसे कोई क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, हम जानते हैं क्वाड्रेटिक इक्वेशन में आपके पास दो जीरोज होते हैं, अल्फा और बीटा, और दो रिलेशंस हमने पढ़े हैं, अल्फा प्लस बीटा हमने पढ़ा है, अल्फा प्लस बीटा और अल्फा इंटू बीटा, यानी alpha plus beta minus b by a और alpha into beta is equal to c by a. हमने ये दो चीजें पढ़ी हैं, ठीक है। अब हमको कुछ और निकालना है, हमसे इन्होंने कहा, मान लिया आपसे कहा भाई alpha square plus beta square निकालो, तो आप सिंपल सी बात है, आप एक ऐसा रिलेशन लेके आओगे जिनमें इसका इस्तेमाल हम करें और ये निकल आए। आपके पास कोई रिलेशन है तो आप कहेंगे भाई मेरे पास एक फार्मूला है alpha plus beta whole square is equal to alpha square plus beta square plus two alpha beta, है रिलेशन। तो आपको अल्फा प्लस बीटा मालूम, अल्फा इंटू बीटा मालूम, तो alpha square plus beta square की वैल्यू हम निकाल लेंगे। सही कहा मैंने? या हमसे इन्होंने कहा भाई आप अल्फा माइनस बीटा निकालो। देखो हर फार्मूले नहीं लिखे जा सकते कि आप कहेंगे 25 फार्मूले लिख दीजिएगा हम लिख लेंगे लिख लेंगे, जी नहीं, आपको रिसर्च करनी पड़ेगी, आपको सोचना पड़ेगा। अब बताओ कोई ऐसा फार्मूला जिसमें ये आ जाए, ये आ जाए और ये आ जाए, तो हमारे पास एक फार्मूला होता है अल्फा माइन अल्फा प्लस बीटा का whole square minus alpha minus beta का whole square is equal to four alpha beta होता है। देखिए एक्चुअली में जब मैं इसको खोलूंगा अल्फा प्लस बीटा का होल स्क्वायर तो क्या आएगा, ये आएगा alpha square plus beta square plus two alpha beta आएगा, और माइनस इसको खोलिए तो alpha square plus beta square minus two alpha beta, और जब आप ब्रैकेट पूरे खोल देंगे तो आएगा alpha square plus beta square plus two alpha beta minus alpha square minus beta square plus two alpha beta. और ध्यान से देखिए आप, ये आपका फोर अल्फा बीटा आ रहा है नहीं आ रहा है?
तो ऐसे रिलेशन सर्च करने पड़ेंगे, हर रिलेशन को आप याद नहीं कर सकते, ठीक है। कुछ इसके क्वेश्चंस हुए थे क्या? नहीं, हमने कितने डिस्कस किए थे? डिवीजन करना सिखाया था आपको, डिवीजन सिखाया था ना आपको। तो Polynomial में आज क्या आप सीखना चाहेंगे आप? क्योंकि Polynomial तो लगभग लगभग पूरा होने वाला था। यहां की बात कर रहे हो, ये ये रिलेशन देखो, alpha plus beta whole square minus alpha minus beta whole square जब खोलोगे तो देखिए alpha plus beta whole square ये आएगा, आएगा ना, और alpha minus beta whole square ये आएगा। और अगर मैं माइनस ब्रैकेट खोल दूंगा तो यहां साइन चेंज हो जाएंगे, तो अल्फा स्क्वायर कैंसिल हो गया, बीटा स्क्वायर कैंसिल हो गया, और two alpha beta plus two alpha beta four alpha beta आएगा नहीं आएगा? तो ये रिलेशन यहां पर आएंगे। तो इसी के कुछ डिस्कस कर लेते हैं क्वेश्चन कुछ अपनी तरफ से। <clears throat> देखिए ध्यान से। अच्छा, जैसे a plus B plus C का होल स्क्वायर क्या होता है? A plus B plus, अरे अरे क्या बोल रहे हो, होल स्क्वायर ऐसा लिख सकते हैं आप। क्या बता रहे थे, ए क्यूब, हाँ ठीक है। देखो ध्यान से, अब जैसे हमने क्वाड्रेटिक सॉरी क्यूबिक लिया Polynomial, तो क्यूबिक Polynomial में मुझको क्या निकालना आता है? Alpha plus beta plus gamma निकालना आता है। और क्या निकालना आता है? Alpha beta plus beta gamma plus gamma alpha निकालना आता है। तो अगर मुझसे पूछा कि भाई alpha square plus beta square plus gamma square निकालो, तो आपको ये रिलेशन याद होना चाहिए। इसको जब खोल दोगे alpha plus beta plus gamma का होल स्क्वायर, तो क्या आएगा? Alpha square plus beta square plus gamma square plus two alpha beta beta gamma gamma alpha निकाल लेंगे। तो ये सर्च करना पड़ेगा कि आपके गिवन कंडीशंस में क्या निकाल सकते हैं और जो निकालना है उससे उसका रिलेशन क्या है, ठीक है। तो कुछ क्वेश्चंस हम डिस्कस करने जा रहे हैं, ठीक है, और वो आपको करना है। देखिए ध्यान से। <clears throat> क्वेश्चन लिखिए। अब कोई भी एक Polynomial आप अपने आप एज्यूम कर सकते हैं, कोई भी ले सकते हैं। लिखिए ए एक्स स्क्वायर प्लस वही a x a x square b x plus c लेके हम चल रहे हैं, या हमने कहा एक एग्जाम्पल हम लेते हैं और उसमें बहुत सारी चीज़ें निकलवा रहे हैं आपसे। एक Polynomial है आपका two x square plus four x plus five. पहली बात तो अगर हम कोफिशिएंट को इक्वेट करें, हम ये Polynomial है, ये ध्यान रखिए इक्वेशन नहीं है, मैंने इसको इक्वल टू जीरो नहीं लिखा है। जब मैं इक्वल टू जीरो कर दूंगा तो ये बन जाएगा इक्वेशन, ठीक है। तो अगर इसको स्टैंडर्ड इक्वेशन से कंपेयर कर दें तो ए यहाँ पर टू होगा, बी यहाँ पर फोर होगा, सी यहाँ पर फाइव होगा। अच्छा, मैंने माना कि भाई अल्फा एंड बीटा इसके जीरोज हैं, तो हमारे पास रिलेशन होता है alpha plus beta is equal to minus b by a, यानी कि माइनस फोर बाई टू, यानी कि इसको सिक्स मान लो अपना थोड़ा कैलकुलेशन इजी करने के लिए, यानी कि माइनस का टू और alpha into beta is equal to c by a, यानी कि सिक्स बाई टू यानी का थ्री। <clears throat> अब मैंने आपसे कहा कि भाई alpha square plus beta square निकालो, जरा निकालिए क्या निकलेगा। हमको मत देखिएगा, हाँ माइनस टू आएगा। Four is equal to alpha square plus beta square plus six, तो alpha square plus beta square is equal to minus two. ठीक है, मैंने आपसे कहा कि alpha upon beta plus beta upon alpha निकालो, alpha upon beta plus beta upon alpha निकालो, निकालिए। देखिए अब वो तो बाई चांस की बात है कि alpha square plus beta square आप निकाल चुके थे, अदरवाइज आपको दोबारा उसको निकालना पड़ता। अब हमने कहा alpha cube plus beta cube निकालो, alpha cube plus beta cube निकालो।
ये रिलेशन मालूम है ना आपको, a cube plus b cube, a plus b, a square plus b square minus a b, ये जानते हैं आप। तो अल्फा प्लस बीटा अगर नहीं निकाला है कहीं पर तो आपको निकालना पड़ेगा। अल्फा प्लस बीटा चूंकि हम निकाल चुके हैं पहले से, हमको मालूम भी है, माइनस का टू, और alpha square plus beta square आप माइन फाइंड कर चुके हैं माइनस का टू, और माइनस अल्फा बीटा फाइंड कर चुके हैं थ्री, तो आएगा आपका, क्या आपने बताया था भाई साहब? नहीं मैं गलत हूं या तो आप गलत हैं। देखो अल्फा प्लस बीटा की वैल्यू क्या है, माइनस टू, मैंने बाहर लिख दिया। Alpha square plus beta square भी माइनस टू, और माइनस का अल्फा बीटा, अल्फा बीटा है थ्री, तो minus two minus three minus five multiply by minus two, तो टेन ही तो आएगा। एटीन कहां से निकाल लिया? चलिए मैं वही यूज कर लेता हूं, चलिए मैं यूज करता हूं। रुकिए, a alpha plus beta whole cube क्या फॉर्मूला होता है? Alpha cube plus beta cube plus three alpha beta in bracket alpha plus beta. देखिए आइडेंटिटी कोई भी यूज करिए, रिजल्ट तो वही आएगा ना। ये जो फैक्टर्स आए हैं वो एक्चुअल में यहीं से निकाले गए हैं, ठीक है। देखो ध्यान से, alpha cube plus beta cube अगर निकालना, इधर देखो जरा, हमको alpha cube plus beta cube निकालना होगा, ये पूरा स्टेप इधर शिफ्ट करके ले आओ और अल्फा प्लस बीटा कॉमन ले लो, तो जो अंदर रिजल्ट बचेगा वो ये बचेगा। तो फैक्टर उसी से निकाले गए हैं। चलिए मैं रखता हूं वैल्यू। देखिए अल्फा प्लस बीटा की वैल्यू क्या निकाली है आपने, माइनस का टू यहां पर रख दीजिए, तो ये हो जाएगा माइनस का टू का cube. Alpha cube plus beta cube मुझको मालूम नहीं है, वो निकालना है, plus three alpha into beta क्या है थ्री, इन ब्रैकेट माइनस का टू, तो ये कितना आएगा, माइनस का एट आएगा। और alpha cube plus beta cube निकालना है, और ये कितना आएगा, माइनस का एटीन आएगा। तो इसको जब शिफ्ट करोगे तो minus eight plus eighteen is equal to alpha cube plus beta cube. तो एक्चुअली में alpha cube plus beta cube क्या निकल के आया, टेन ही तो निकल के आया। आपने कहां से एटीन निकाल लिया?
इसको, हाँ ध्यान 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 ध्यान। अच्छा आप, आप निकालो alpha cube minus beta cube. अगला पार्ट आपको दे रहे हैं alpha cube minus beta cube, निकालिए कैसे निकलेगा। ये सब मैथमेटिकल प्रैक्टिस है और कुछ नहीं है, आपको प्रैक्टिस करनी है कि कैसे वैल्यू निकाली जाए। क्विक आंसर आना चाहिए आपको, फार्मूले आने चाहिए। नेक्स्ट पार्ट आपसे कह रहा है कि अल्फा माइनस, पहले तो अल्फा माइनस बीटा, अच्छा नहीं डायरेक्ट कर दो, alpha cube minus beta cube निकालो, alpha cube minus beta cube. तो alpha cube minus beta cube में मुझे किस चीज की रिक्वायरमेंट होगी? Alpha cube minus beta cube निकालने के लिए हमारी पहली रिक्वायरमेंट क्या है? नहीं नहीं वो तो वो एक अलग आंसर है, आइडेंटिटी तो चाहिए चाहिए। इसकी, इसका जब फैक्टर करेंगे तो मेरे पास आएगा अल्फा माइनस बीटा एक ब्रैकेट में, alpha square plus beta square minus plus alpha beta. तो हमें अल्फा माइनस बीटा निकालना पड़ेगा ना, और मुझे अल्फा प्लस बीटा मालूम है। तो अभी आपको हमने a प्लस बी और a माइनस बी में एक रिलेशन बताया है, alpha plus beta whole square minus alpha minus beta whole square is equal to four alpha beta. <clears throat> ये आप जानते हैं, इसे याद तो नहीं करना पड़ रहा है आपको, हाँ थोड़ा मेमोराइज कर लीजिए। तो इसकी वैल्यू क्या निकल के आई है, माइनस का टू, तो माइनस का टू का स्क्वायर माइनस इसकी वैल्यू मुझे मालूम नहीं, और is equal to four alpha beta है थ्री, तो ये हो जाएगा आपका four minus alpha minus beta का whole square is equal to twelve, twelve को इधर ले आओ, इसको उधर ले जाओ, तो यह हो जाएगा sixteen is equal to, sorry इसको उधर ले जाना पड़ेगा, देखिए तो आएगा माइनस अल्फा माइनस बीटा का whole square is equal to twelve है और ये माइनस का फोर जाएगा, माइनस अल्फा माइनस बीटा का whole square is equal to minus का प्लस का एट आएगा, यानी अल्फा माइनस बीटा का whole square is equal to minus का एट आएगा, तो alpha minus beta is equal to under root minus का एट आएगा। इसको देख के आपको क्या लग रहा है भाई, कुछ अजीब अनईजी फील हो रहा है, रूट के अंदर निगेटिव, हाँ ये कॉम्प्लेक्स नंबर है, ये इमेजिनरी नंबर है, ये है Imaginary number, so it is not possible. अब आप कहेंगे पॉसिबल नहीं था भाई साहब, पूछे क्यों आप? वो तो मैंने ऐसे रख दिया ना कि भाई हमको क्या मालूम है कॉम्प्लेक्स है। अभी आपके स्टैंडर्ड में ये इमेजनरी है और आप छोड़ देंगे, जब आप बड़े क्लास में जाओगे तो वहां पर एक कॉम्प्लेक्स कॉन्सेप्ट आएगा, वहां पर आपको इसको करना ही पड़ेगा, ठीक है। अच्छा, अब आप अगला पार्ट करिए, alpha to power four plus beta to power four, इसकी वैल्यू निकालिए। <clears throat> हाँ होता है, देखिए आगे बड़े क्लास में पढ़ेंगे, थोड़ा हम आपको बड़ा कर देते हैं आज ही। देखिए हमारे पास एक तो रियल नंबर होते हैं, थोड़ा सा बता देता हूं, आदित्य साहब जरा ध्यान दें। एक तो आपका रियल नंबर्स होते हैं, सब रियल नंबर होते हैं, one two three, one by two, four by three, under root two, cube root, सब रियल नंबर होते हैं। लेकिन रूट के अंदर अगर नेगेटिव नंबर आया माइनस वन, तो अभी हम अपने स्टैंडर्ड में टेंथ स्टैंडर्ड तक हम कहते हैं कि दिस इज इमेजिनरी, और हम इमेजिन करके छोड़ देते हैं उसको। बड़े क्लास में जाएंगे तो इसको हम इंडिकेट करेंगे आई से। किसे करेंगे? आई से। आई का मतलब इमेजिनरी, और इसका एक लैटिन भाषा है iota, iota which can not be calculated, जिसको कैलकुलेट नहीं कर सकते, जो इमेजिनरी है, इसको हम आई लिख देते हैं, ठीक है। और कोई भी नंबर अगर रियल नंबर आई के साथ आ गया, आई का दोस्त बन गया, तो वो आई, वो खुद में तो रियल है, लेकिन वो आई के साथ आया है, इसलिए उसको कहा जाता है इमेजिनरी पार्ट। इमेजिनरी पार्ट। जैसे आप अच्छे हैं और किसी गंदे लड़के के दोस्त बन जाएं तो आप, वो गंदा जरूर है लेकिन आप भी उसी के पार्ट कहलाएंगे, ठीक है। और अगर कोई नंबर रियल है खुद में, आई के साथ नहीं है, तो वो कहलाता है रियल पार्ट, रियल पार्ट। और जब दोनों मिल जाते हैं कहते हैं व्हाट ए कॉम्प्लेक्स, वाह क्या बात है, real part imaginary part both are going with one bike, तो इसको कहते हैं कॉम्प्लेक्स नंबर। क्या कहते हैं? कॉम्प्लेक्स नंबर, जिसके बारे में बहुत डिटेल स्टडी आप एलेवेंथ क्लास ऑनवर्ड्स पढ़ना शुरू करेंगे, अभी तो नहीं पढ़ेंगे। तो इसे नोट कर लें पहले, alpha to power four plus beta to power four जरा निकालें। अब पार साहब की एक क्वेरी थी ये रूट के अंदर नेगेटिव, इसलिए हमने बता दिया ये क्या होता है। Alpha to power four plus beta to power four, actually इसके फैक्टर तो हो नहीं सकते, प्लस लिखा हुआ है, लेकिन आप देख रहे हैं ये किसी चीज का होल स्क्वायर लिखा हुआ है। किस चीज का होल स्क्वायर करें कि ये भाई साहब आ जाए, यानी अगर मैं alpha square plus beta square का होल स्क्वायर करता हूं तो alpha to power four plus beta to power four plus two alpha square beta square आएगा। ये मैं निकाल चुका हूं अभी थोड़ी देर पहले। क्या निकाला था? Alpha square plus beta square. तो मैं यहां लिख देता हूं माइनस टू का होल स्क्वायर और ये हमको निकालना है। तो एक्चुअली ये किस चीज का स्क्वायर लिखा है? अल्फा बीटा का स्क्वायर, और अल्फा इंटू बीटा की वैल्यू हमने क्या निकाली है? थ्री। तो ये लिखा है थ्री का स्क्वायर। तो ये हो गया आपका फोर, ये alpha to power four plus beta to power four plus ये कितना आएगा? एटीन। इसको इधर ले आओ तो alpha to power four plus beta to power four is equal to minus का कितना आएगा? प्लस का फोर माइनस का eighteen, that is minus fourteen. अब देखिए ये पॉसिबल है नहीं पॉसिबल है वो हम नहीं ले रहे, हमने एक एग्जाम्पल लिया है उसी से वैल्यू में निकलवा रहा हूं। नोट करिए इसको। अब एक क्वेश्चन हम लेके चलते हैं, ये आर डी शर्मा का एक एग्जाम्पल है, नोट इट डाउन। जरा एक एग्जाम्पल लिखिए। Alpha and beta are zero, एक Polynomial है, एक Polynomial है, ये दिया हुआ है आपका x square minus five x plus k, x square minus five x plus k. If alpha and beta are zeros, किसके जीरोज हैं? Of P x, and alpha minus beta is equal to one, और अल्फा माइनस बीटा की वैल्यू वन है, तो find the value of k, k की वैल्यू आपको फाइंड करनी है। ये एक Polynomial है, ये x square minus five x plus k, और अल्फा बीटा इसके जीरोज हैं, तो और अल्फा माइनस बीटा वन है, तो के की वैल्यू आपको फाइंड करनी है। How you will find it, चलिए करिए इसको। देखिए अगर मैं इसको कंपेयर करता हूं तो यहां पर स्टैंडर्ड इक्वेशन से कंपेयर करने पर ए की वैल्यू आती है वन, बी की वैल्यू आती है माइनस फाइव और सी की वैल्यू आती है के। और हम जानते हैं कि अल्फा प्लस बीटा जो कि माइनस बी अपान ए होता है तो ये तो फाइव हो गया, और alpha into beta into beta c upon a होता है, दैट इज के। अब अल्फा माइनस बीटा का अल्फा प्लस बीटा से एक रिलेशन बताया गया अभी थोड़ी देर पहले, क्या बताया गया है?
कि alpha minus beta, alpha plus beta whole square minus alpha minus beta whole square is equal to four alpha beta. तो आप लिख दीजिए, वैल्यू रख दीजिए, अपने आप जो निकलना होगा वो निकल आएगा। अब देखिए अलग, अब हमने ये रिजल्ट रख दिया है, हो सकता है ये डायरेक्ट आपके बुक में ना लिखा हो, ये हो सकता है। जरा एक सेकंड समझिएगा, एक सेकंड। जैसे अल्फा माइनस बीटा का होल स्क्वायर आप करें तो ये आएगा alpha square plus beta square minus two alpha beta होगा। अगर यहां प्लस टू अल्फा बीटा होता तो इसको क्या लिख सकते हैं हम? अगर यहां पर प्लस टू अल्फा बीटा होता तो ये रिजल्ट क्या बनता? ये रिजल्ट बनता है अल्फा प्लस बीटा का होल स्क्वायर। तो अगर मैं अपने हिसाब से यहां पर अपने आप प्लस टू अल्फा बीटा कर दूं तो आप कहेंगे भाई अपने घर की खेती तो है नहीं, जहां चाहो प्लस कर दो जहां चाहो माइनस कर दो। तो हमने प्लस किया है तो हम माइनस भी करेंगे, और माइनस टू अल्फा बीटा पहले से है तो ये बन जाता है अल्फा प्लस बीटा का होल स्क्वायर और माइनस फोर अल्फा बीटा, और इधर क्या चल रहा था अल्फा माइनस बीटा का होल स्क्वायर। तो अगर मैं फोर अल्फा बीटा को इधर ट्रांसफर कर दूं और इसको उधर कर दूं तो यही रिजल्ट लिखा नहीं लिखा हुआ है, तो अल्टीमेटली रिजल्ट वही आता है, लेकिन बुक में चेंज करते रहते हैं। हमने इसलिए बोला कि भाई आपकी बुक में उन्होंने ये लिखा हुआ है, पहले ये निकाला है और बाद में ये उसकी जगह लिखा है, तो बात वही मैं कह रहा हूं, ठीक है। तो अल्फा प्लस बीटा की वैल्यू यहां क्या है फाइव, तो ये आ गया twenty five minus alpha minus beta की वैल्यू क्या है यहां पर वन है, तो आ गया one is equal to four alpha into beta की वैल्यू के है। अब यहां से के की वैल्यू निकाल लीजिए आप, तो this will become twenty four is equal to four k, k will equal to six. तो this is the value of k, ठीक है। एक और क्वेश्चन लिखिए, मैं रैंडमली मैं डिस्कस कर रहा हूं। क्वेश्चन है, एक Polynomial है k x square plus four x plus four, एक एग्जाम्पल है, एक Polynomial लिखा हुआ है k x square plus four x plus four और अल्फा बीटा इसके जीरोज हैं, alpha and beta are zeros, इसके जीरोज हैं, और दिया गया है alpha square plus beta square is equal to twenty four, alpha square plus beta square is equal to twenty four. तो कह रहे हैं के की वैल्यू आप फाइंड करो, के की वैल्यू निकाल के दिखाओ क्या होगी, निकालिए।
टू, मुझे नहीं मालूम। देखिए आपने क्या किया यहाँ पर, पहले तो अल्फा प्लस बीटा निकाला है, क्या निकला है माइनस फोर बाई के, डायरेक्ट लिख रहा हूँ। फिर अल्फा इंटू बीटा निकाला है फोर बाई के। फिर आपने कहा भाई अल्फा प्लस बीटा का होल स्क्वायर होता है alpha square plus beta square plus two alpha beta. Alpha plus beta की वैल्यू है फोर बाई के, यानी कि ये जाएगा sixteen by k square. Alpha square beta square twenty four है और टू अल्फा बीटा है फोर बाई के। क्यों भाई क्वाड्रेटिक बनने की संभावनाएं यहां लग रही हैं, ये तो के स्क्वायर दिख रहा है हमको, तो यानी sixteen by k square is equal to, यहां के एलसीएम हो जाएगा तो ट्वेंटी फोर के और कॉम्प्लिकेशन आ रहा है प्लस एट बाई के, एक के से एक के कैंसिल हो गया, ये के बचेगा, क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो आएगा twenty four k square plus eight k is equal to sixteen, या twenty four k square plus eight k minus sixteen बराबर जीरो। एट से डिवाइड कर दो तो three k square plus k minus two is equal to zero. अब इसको फैक्टराइज करेंगे तो के की कितनी वैल्यू आएंगी, एक आएगी, दो वैल्यू आएंगी। इसके फैक्टर करने आते हैं ना आपको, आपने क्या वैल्यू बताई है, ये मत किया करो भाई, थोड़ा सा बहुत भाई स्पीड से करिए वर्क, अच्छी बात है, लेकिन करेक्शन जरूरी है, गलती नहीं होनी चाहिए। फैक्टर्स पढ़े होंगे आपने, splitting the middle term, three two जा सिक्स, माइनस साइन लगा हुआ है तो माइनस सिक्स आएगा। माइनस सिक्स के ऐसे टुकड़े जिनका डिफरेंस वन हो तो क्या आएगा, थ्री टू जा सिक्स, थ्री माइनस टू, तो ये क्या आ जाएगा, ये बन जाएगा three k square plus three k minus two k minus two बराबर जीरो। फैक्टर समझ में आए कि बताएं कैसे आए हैं, क्यों पार्थ साहब फैक्टर समझ में आए? के प्लस वन, यहां से minus two common, k plus one is equal to zero, यहां से k plus one L common लिया तो आ गया three k minus two is equal to zero. एक बार मैंने के प्लस वन को जीरो किया, के की वैल्यू आ गई माइनस वन। एक बार थ्री के माइनस टू को जीरो किया, के की वैल्यू आ गई टू बाई थ्री। तो इस प्रकार से के की वैल्यू हमारी दो निकली। अब देखिए कोई Polynomial है उसके जीरोज निकाले हैं, निकालने आपको आते हैं, हमने आपको उसके जीरोस दे दिए, जरा समझिएगा, हमने जीरोस दे दिए और हमने कहा बताओ ये जीरोस किस Polynomial के हैं। समझ आ रही बात हम क्या कह रहे हैं? Polynomial दिया हुआ है, हमने जीरोस आपसे फाइंड करवाए तो आप क्या कहेंगे, उसके फैक्टर्स करेंगे, दो फैक्टर्स आएंगे अगर क्वाड्रेटिक है उसको इक्वल टू जीरो करेंगे, दो वैल्यू एक्स की निकल आएंगी। हमने ऐसा नहीं किया, हमने दो एक, एक कोई Polynomial है जो हम नहीं जानते उसके जीरोस दे दिए, हमने कहा बताओ ये जीरोस किस Polynomial के हैं। तो तरीका क्या होता है देखिए ध्यान से, हमने बताया था क्या तरीका होता है कि x square minus sum of the polynomial into x plus product of the polynomial, याद है? याद आया ना? अगर हम मान लें कि if alpha and beta are zeros of a polynomial, of a polynomial, तो एक्चुअली इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि जो भी Polynomial है उसमें एक x की वैल्यू अल्फा है जो उसको सेटिस्फाई कर रही है, और एक x की वैल्यू बीटा है जो उसको सेटिस्फाई कर रही है। यानी x is equal to alpha रखने पर वो वैल्यू जीरो आ रही है और x को बीटा रखने पर जीरो आ रही है। यानी एक फैक्टर आपका x minus alpha equal to zero होगा, एक आपका x minus beta is equal to zero होगा। इसको जीरो हमने कैसे किया होगा? दो फैक्टर्स मल्टीप्लाई में लिखे हुए थे, उनको अलग अलग जीरो किया था, ये किया था ना आपने भाई, दो फैक्टर ऐसे लिखे होंगे ना इस प्रकार से, और आप दोनों को जीरो किए होंगे तभी तो x की वैल्यू अल्फा और बीटा निकली होगी। तो आपका जो Polynomial निकलेगा यहां पर, Polynomial निकलेगा वो निकलेगा x minus alpha into x minus beta. लेकिन इसको जब खोलेंगे तो x minus beta, तो x का जो कोफिशिएंट होगा वो हमेशा वन होगा, जबकि वो ए एक्स स्क्वायर होता है, तो हम यहां अपने आप k से मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो यानी कि इसको जब खोलेंगे तो आएगा x square minus alpha into beta into x plus alpha into beta. तो मेरा जो Polynomial निकला जिसके जीरोस थे अल्फा एंड बीटा, देखो फिर समझिएगा, Polynomial गिवन है, हमने उसके जीरोस निकलवा लिए, आपने क्या किया, उसको फैक्टराइज किया, उसको जीरो कर दिया अलग अलग फैक्टर्स को, एक्स के मान निकाल लिए। हमने ऐसा नहीं कहा, हमने कहा ये जीरोस हैं, एक्स की एक वैल्यू ये है, एक वैल्यू ये है, वो कौन सा Polynomial है। तो ये Polynomial निकालने का तरीका होता है, इसे नोट करिए, फिर क्वेश्चन की हम बात करते हैं।